गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल virtuous में। मैं ध्रुव धनखड़, फॉर्मर SBI PO। आज आप लोगों के लिए ecgc po से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आया हूँ, जहाँ पर हम डिस्कस करेंगे कि क्या हमें ecgc po के पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहिए, पिछले टाइम जब नोटिफिकेशन आया था तब क्या कट ऑफ्स रही थी, पेपर का लेवल क्या रहेगा और किस तरह से इसकी तैयारी करनी है। तो ये सारे जो इंपॉर्टेंट डाउट्स हैं ये आज के सेशन में क्लियर किए जाएंगे। तो सेशन को एंड तक देखिएगा, अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, नए यूजर्स हैं please subscribe to our channel. तो चलिए सेशन स्टार्ट करें, उससे पहले दो मिनट का आप लोगों का समय मैं चाहूँगा। गाइडली जो हमारे पुराने स्पॉन्सर रहे हैं उन्होंने अभी एक PDF course लॉन्च किया है for prelims, specifically target SBI PO prelims. सिर्फ SBI PO PRE तक ही सीमित नहीं है, आने वाले जितने भी 2021 के 2021 के प्रीलिम्स एग्जाम है उसके लिए PDF course बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। यहाँ पर 10 मॉडल पेपर आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं, 100 sets of DIs and 100 sets of puzzles and sitting arrangement. काफ़ी सारा कंटेंट मिल रहा है। और टोटल रेट कितना है इसका, अगर आप हमारा कूपन कोड यूज़ करते हैं तो टोटल पेमेंट आपका बनेगा एक सौ चौदह रुपये का, ओनली फॉर 114 रुपीज़। ये सारा का सारा कंटेंट आपको मिलेगा विद डिटेल्ड सोल्यूशन। अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो नीचे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कूपन कोड भूलिएगा नहीं, कूपन कोड यूज़ कीजिएगा virtuous जो हमारे चैनल का नेम है, और सीधा सीधा 12% डिस्काउंट के बाद फाइनल जो अमाउंट बनेगी वो एक सौ चौदह रुपये है। तो जाके चेकआउट ज़रूर कीजिएगा, हाईली सजेस्टेड है। तो चलिए आज के सेशन पे आ जाते हैं। अब ECGC के PO का नोटिफिकेशन आ चुका है, उस पर कुछ वीडियोस ऑलरेडी हमने अपलोड कर दिए हैं, जैसे कि सैलरी पर्क्स के, आ, जो ऑनलाइन नोटिफिकेशन कब से स्टार्ट होगा, सॉरी ऑनलाइन एप्लीकेशन कब से स्टार्ट होगी, और ये सारी बातें कर चुके हैं। अब जो मेजर जो क्वेरी आ रही है वो ये आ रही है कि सर पेपर का लेवल क्या रहता है, क्या हमें इसके लिए अप्लाई करना चाहिए, और जब पिछली बार जब एग्जाम हुआ था तो कट ऑफ्स क्या रही थी। तो ये सारे पॉइंट बारी बारी से हम देखेंगे। स्टार्ट करते हैं सबसे पहले ecgc PO के पैटर्न के बारे में बात करते हैं। ecgc PO का पैटर्न कैसे रहेगा, 2021 का जो ये नोटिफिकेशन आया है इसमें क्या-क्या रहेगा पूरी की पूरी प्रोसेस। सबसे पहले आपका एक ऑनलाइन टेस्ट लिया जाएगा, ऑनलाइन टेस्ट रहेगा, और ऑनलाइन टेस्ट का फॉर्मेट कैसा है, बिल्कुल आपके मेंस के एग्जाम जैसा फॉर्मेट है, जहां पर आपके Reasoning रहेगा, reasoning 15 questions and 50 marks, 50 questions 50 marks रहेंगे, ठीक है। और यहाँ पर सेक्शनल टाइम है और 40 मिनट का आपको सेक्शनल टाइम दिया जाएगा। उसी तरीके से फिर Quants रहेगा, Quants में भी सेम है, 50 questions 50 marks and 40 minutes. Then इसके बाद आपके पास है इंग्लिश, इंग्लिश के लिए आपके पास 40 क्वेश्चंस रहेंगे, 40 मार्क्स का वेटेज रहेगा और टाइम अलॉटेड है 30 मिनट्स। अब ध्यान रखिएगा ये सेक्शन वाइज टाइम है, हर सेक्शन के लिए इतना ही समय आपको दिया जाएगा। इंग्लिश के बाद नेक्स्ट है आपके पास कंप्यूटर, कंप्यूटर के आपके टोटल 20 क्वेश्चंस रहेंगे, 20 मार्क्स का वेटेज रहेगा और सिर्फ 10 मिनट का समय दिया जाएगा जो मोर देन सफिशिएंट रहता है। और फाइनली आपका रहता है जनरल अवेयरनेस, जहां पर वेटेज है 40 क्वेश्चंस, 40 marks and time is only 20 minutes. तो ये टोटल आपका बाइफर्केशन रहेगा ऑनलाइन टेस्ट के लिए, ठीक है। इन टोटल अगर हम देखें तो 200 क्वेश्चंस हैं, 200 मार्क्स का वेटेज है और 140 मिनट्स का आपको टाइम यहाँ पर दिया जा रहा है। ऑनलाइन टेस्ट के साथ साथ एक डिस्क्रिप्टिव टेस्ट भी आप लोगों का रहेगा, जो ऑनलाइन टेस्ट कंप्लीट होते ही आपको देना है, डिस्क्रिप्टिव टेस्ट रहेगा। अब डिस्क्रिप्टिव टेस्ट का जो टोटल वेटेज है वो 40 मार्क्स का वेटेज है। कितने का है? 40 मार्क्स का आपका यहाँ पर वेटेज रहेगा, जहाँ पर एक ऐसे राइटिंग करना पड़ेगा आपको। दो हज़ार अठारह में जो पेपर हुआ था उसमें टाइप नहीं करना था, पेन और पेपर का इस्तेमाल करना था। इस बार let's see क्या रहता है पैटर्न। ऐसे राइटिंग रहेगा और एक रहेगा आपका प्रिसाइज राइटिंग। अब ऐसे राइटिंग और प्रिसाइज राइटिंग दोनों में ही आपके पास ऑप्शंस होंगे और कोई भी एक टॉपिक आपको सेलेक्ट करके ऐसे और एक टॉपिक सेलेक्ट करके प्रिसाइज आपको लिखना पड़ेगा। टोटल वेटेज रहेगा 40 मार्क्स। तो ओवरऑल अगर बात कर लें तो 240 मार्क्स का यहाँ पर वेटेज है। अब इनकी इंडिविजुअल कट ऑफ रहेगी, सेक्शन वाइज कट ऑफ भी है, ओवरऑल ऑनलाइन टेस्ट का भी कट ऑफ है और इसके बेसिस पे फिर आपको बुलाया जाएगा इंटरव्यू के लिए। इसके बाद आपका होगा इंटरव्यू, इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और इंटरव्यू के मार्क्स रहेंगे आपके 60 मार्क्स। 60 मार्क्स का आपका यहाँ पर इंटरव्यू रहेगा, ठीक है। अब इंटरव्यू और ऑनलाइन टेस्ट का फाइनल सिलेक्शन पे क्या असर पड़ेगा, 80-20 का रेशियो रहेगा। यहाँ पर ऑनलाइन टेस्ट, ऑनलाइन टेस्ट और इंटरव्यू के लिए जो रेशियो है वो 80-20 के रेशियो पे फाइनल जो सेलेक्टेड कैंडिडेट्स की लिस्ट है वो तैयार की जाएगी। इंटरव्यू का भी सेक्शनल कट ऑफ रहेगा, ऑनलाइन टेस्ट प्लस डिस्क्रिप्टिव का भी आ, से, आ, जो इंडिविजुअल कट ऑफ रहेगा। फिर ऑनलाइन टेस्ट के अंदर भी हर सेक्शन का भी आपका सेक्शन वाइज कट ऑफ रहने वाला है इस एग्जाम, ठीक है। ये तो बात होगी पैटर्न के बारे में। अब जल्दी से बात कर लेते हैं कि कट ऑफ्स क्या रही थी पिछले साल, वो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। So let's see, I hope ये सभी ने देख लिया है। कट ऑफ्स की एक बार बात कर लेते हैं जल्दी जल्दी। सबसे पहले बात करते हैं ओवरऑल कट ऑफ की, मतलब 300 मार्क्स में से फाइनल कट ऑफ क्या रही थी। तो फाइनल कट ऑफ मैं आपको बारी बारी से कैटेगरी वाइज बता देता हूँ। जनरल की अगर बात की जाए तो आपकी कट ऑफ थी 238.5 आपकी कट ऑफ थी। अगर हम बात करें ओबीसी के, क्योंकि 2018 में रिक्रूटमेंट था तो ईडब्ल्यूएस की कैटेगरी नहीं थी, ठीक है, तो ओबीसी में आपकी कट ऑफ गई थी दो हज़ार, सॉरी, दो सौ बारह पॉइंट सात पाँच आउट ऑफ 300। Then आपके एससी की कट ऑफ गई थी 201.5 आउट ऑफ 300 और एसटी की कट ऑफ आप लोगों की गई थी 185.25। तो ये आपके टोटल फाइनल कट ऑफ थी फाइनल सेलेक्टेड कैंडिडेट्स के लिए। अगर आप सिर्फ ऑनलाइन टेस्ट की कट ऑफ देखना चाहते हैं तो वो भी मेरे पास है, जल्दी से मैं शेयर कर देता हूँ। आउट ऑफ 240 हम बात करेंगे, 200 for the online test and 40 for the descriptive test. तो 240 में से 169।
की आपकी कट ऑफ गई थी 169 तक के कैंडिडेट्स को इंटरव्यू के लिए बुलाया गया था, ये आपकी जनरल के लिए है। Then अगर ओबीसी की अगर हम बात करें तो ओबीसी के लिए है ये 147.75 आउट ऑफ 240। अगर हम एससी कैंडिडेट्स के बारे में बात करें तो 144 आउट ऑफ 240 और फाइनली अगर एसटी कैंडिडेट्स के बारे में बात करें तो 128.25 आउट ऑफ 240। तो ये आपके फेज वन के लिए कट ऑफ थी, इंडिविजुअल ये कट ऑफ वालों को इंटरव्यू के लिए बुलाया गया था और ये आपकी फाइनल कट ऑफ थी। तो जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत ही हाई कट ऑफ थी। लास्ट टाइम की नोटिफिकेशन तो 2018 की थी, उसमें बहुत कम पोस्ट थी, ओनली 32 पोस्ट वर देयर, सिर्फ 32 ही पोस्ट थी। तो ऑब्वियस रीजंस हैं कि कट ऑफ हाई जानी थी। अब इसके अलावा एक जो बड़ा कारण था इतनी बड़ी कट ऑफ का, वो था पेपर का लेवल। तो ये हमारा नेक्स्ट और बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है जिसपे बहुत स्टूडेंट्स ने डाउट्स पूछे हैं, पूछा है कि सर ECGC PO की अगर हम तैयारी करें तो कैसे, मतलब क्या स्टैंडर्ड लेके चले ऑनलाइन टेस्ट के लिए, SBI PO mains लें, IBPS PO mains लें, IBPS clerk mains लें या RRB mains का मान। अब यार ये तो ऑर्गेनाइजेशन पे डिपेंड करता है कि इस बार वो कैसा पेपर सेट करते हैं, पर अगर हम 2018 के ट्रेंड पे जाएं, 2018 का अगर हम पेपर देखें तो ओवरऑल जो पेपर का लेवल था वो इजी टू मॉडरेट था, कुछ भी खास नहीं था पेपर में। स्पेशली क्वांट्स, Reasoning और कंप्यूटर की बात करें तो काफ़ी इजी लेवल थे अगर मेंस लेवल के बारे में बात की जाती। तो मैं सजेस्ट करूंगा आप लोगों को, क्योंकि ECGC ने ऑल्दो पीओ के लिए निकाला है, पर ये जो फॉर्मेट और ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये इंश्योरेंस, इंश्योरेंस सेक्टर से रिलेटेड है। तो अगर आप इसकी प्रिपरेशन अच्छे से करना चाहते हैं तो LICW की जैसे आपने प्रिपरेशन की थी ना प्री और मेंस के लिए, उसको ध्यान में उसके काफी कंपैरेटिव रहना चाहिए अकॉर्डिंग टू मी, ये मेरा ओपिनियन है। LICW जो लास्ट ईयर का आपने देखा ना, बोथ आप मेंस के लिए देखेंगे, अगर LICW mains का अगर आप पेपर देखेंगे तो उसके काफ़ी कंपैरेटिव आपको ECGC PO का ऑनलाइन टेस्ट देखने को मिलेगा। तो उसके कंपैरिजन में उस लेवल की आपको प्रिपरेशन यहाँ पर करनी पड़ेगी। अब इसके लिए क्या स्ट्रैटेजी रहनी चाहिए, कैसे तैयारी करनी चाहिए, तो यार कुछ भी डिफरेंट नहीं है, अलग से जाके कुछ चीज़ें करने की ज़रूरत नहीं है। अलग से जो चीज़ करनी पड़ेगी एक तो वो कंप्यूटर है, पर बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो आरआरबीज की तैयारी कर रहे हैं तो कंप्यूटर की ऑलरेडी प्रिपरेशन कर रहे हैं, उसमें भी कुछ नया नहीं है। अब जनरल अवेयरनेस में मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि ECGC से रिलेटेड आपको स्टैटिक इंफॉर्मेशन की जरूरत पड़ेगी, static awareness relating to general awareness या any current affairs if there are related to ECGC, तो इसको आप अलग से प्रिपेयर कीजिएगा। ये एक एडिशनल चीज मैं जरूर मानूंगा, बाकी कुछ अलग से करने की जरूरत नहीं है। जैसे आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, ऑल, ऑलरेडी आप काफ़ी सारे जो मेंस के एग्जाम आने वाले हैं उसके लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, उसको कंटिन्यू रखिए।
उसी में ECGC की भी प्रिपरेशन हो जाएगी। बस ECGC as a organisation से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन और देखिएगा, क्योंकि लास्ट टाइम जब जनरल अवेयरनेस थे इसमें 10 से 12 क्वेश्चन सीधे ECGC organisation पे ही थे, तो इसकी एडिशनल ज़रूर आपको तैयारी करनी पड़ेगी, उसमें ज़्यादा समय लगेगा नहीं। बाकी कंप्यूटर के लिए तो आरआरबी के स्टूडेंट्स कर ही रहे हैं, तो कोई टेंशन की बात नहीं। अब फाइनल क्वेश्चन और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि सर क्या हमें इसके लिए अप्लाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए, क्योंकि नंबर ऑफ पोस्ट बहुत कम है, ऑल्दो लास्ट ईयर से ज़्यादा है, total 59 post are there, पर क्या सर हमें इसकी प्रिपरेशन करनी चाहिए क्योंकि बहुत कम पोस्ट है, कंपटीशन काफ़ी टफ रहेगा, कट ऑफ्स काफ़ी हाई रहेगी, तो क्या प्रिपेयर करना चाहिए? तो ये मैं उन स्टूडेंट्स के लिए बोलूँगा जो बहुत कॉन्फिडेंट है अपनी प्रिपरेशन में, ऑलरेडी कुछ जो रिजल्ट्स आ चुके हैं उसमें ऑलरेडी सिलेक्शन ले चुके हैं, जैसे कि R B I, R B I assistant, S B I clerk, इनके जो सेलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं उनको हाईली मैं सजेस्ट करूंगा कि ECGC का आप फॉर्म ज़रूर भरिएगा, क्योंकि इसका जो प्रोफाइल है ना वो आपको नेक्स्ट लेवल पे लेके जाएगा अपनी लाइफ। पीओ अगर बैंक पीओ और ECGC PO के बारे में आपस में अगर कंपैरिजन किया जाए तो कोई कंपैरिजन ही नहीं है यार, किसी भी सेंस में कोई कंपैरिजन नहीं है। वे अहेड है ECGC PO का जॉब प्रोफाइल, फाइनेंशियली भी, करियर ग्रोथ वाइज भी, हर तरीके से। ये अपॉर्चुनिटी जो सेलेक्टेड कैंडिडेट्स ऑलरेडी जिन लोगों की प्रिपरेशन बहुत ही शानदार बन रखी है, सिलेक्शन रेडी प्रिपरेशन है, उनको मैं हाईली सजेस्ट करूंगा कि प्लीज़ आप ECGC के लिए अप्लाई कीजिएगा। आप जो तैयारी कर रहे हैं कुछ कुछ मार्क्स से रह जा रहे हैं और उनको लग रहा है कि सर फाइनेंशियली हम इतने फीस के पैसे अफोर्ड नहीं कर सकते, देने का हमें कुछ फ़ायदा भी नहीं दिख रहा, तो क्यों दें। तो अगर आप चाहें आपके ये सब इश्यूज हैं तो मत दीजिएगा, पर जो सेलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं फाइनेंशियली अफोर्ड कर सकते हैं और साथ ही साथ जिनकी प्रिपरेशन अभी बहुत ही अच्छी चल रही है और कई एग्जाम्स में इन्होंने ये प्रिपरेशन टेस्ट कर ली है और ऑलरेडी काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर चुके हैं, उनको मैं हाईली सजेस्ट करूंगा इस एग्ज़ाम के लिए, क्योंकि गेम चेंजर रहेगा अगर आप इसको चेंज, अगर आप इसको क्लियर कर पाते हैं। ECGC PO का जॉब अगर आप अचीव कर पाते हैं तो बाकी जो बैंक पीओ के, इवन SBI PO यार कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है इसके सामने, ठीक है। तो चलिए अब इससे रिलेटेड आगे और भी वीडियोस मैं लाने की कोशिश करूंगा। ये सेशन कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा। बाकी और कोई जो फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेरी मुझे देखने को मिलती है उस पर मैं ज़रूर सेशन बनाऊंगा। जाने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है प्लीज़ लाइक द सेशन, अगर चैनल पे नहीं है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। देखिए अपडेट वीडियोस, स्ट्रैटेजी वीडियोस तो एक बोनस तरह से है हमारे चैनल पे। जो मेन जो मोटो है, मेन जो मोटिव है वो ये है कि आप लोगों को क्वांट्स और Reasoning की अच्छे से प्रिपरेशन करवाना है, चाहे वो प्री हो, चाहे मेंस हो, चाहे पीओ के लिए हो, चाहे क्लर्क के लिए। तो चार लाइव सेशंस डेली रहते हैं, अच्छे से आप इनको फॉलो कीजिए, अपने रूटीन के अंदर इंक्लूड कीजिए। लाइव ले पाएँ तो उससे अच्छा तो कुछ भी नहीं, पर लाइव नहीं ले पाते किसी इश्यूज के कारण तो रिकॉर्डेड सेशन को अपने रूटीन में ज़रूर इंक्लूड करके रखिए। बहुत ही बढ़िया से प्रिपरेशन आप लोगों की होगी। आप देखिएगा अभी हमारे बहुत सारे स्टूडेंट्स SBI junior associates के लिए फाइनल लिस्ट में सेलेक्ट हुए हैं, आरबीआई असिस्टेंट के भी कुछ कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने सिलेक्शन इस बार पाया तो आपको देखने को मिलेगा। अगर आप हमारे फैमिली से जुड़ते हैं, virtuous फैमिली से जुड़ते हैं और अच्छे से प्रिपेयर करते हैं तो अपने आप आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा प्रिपरेशन के अंदर। तो चलिए दोस्तों, आज के सेशन में इतना ही। Now that's all for today session. Take care.